सबसे पहले आप सब लोगों का 138 करोड भार्तियों का अपने देश बाज्वाश्वीयों का मैं शुक्रिया अधा करना चाहूंगा धन्यवाद अदा करना चाहूंगा जिनोंने मेरे लिए शोशल मीडिया पे हो चाहे दौाइं मागी हो चाहे प्रातना की हो चाहे मंदिल गए हो गुर्द्वारा गए हो मस्जिदों में चर्च में हर जहाँ जहां से इतनी दुआएं मेरे लिए हुई हैं मैं सूझ भी नहीं सकता था कि लोग मुझे इतना चाहते हैं आप सब का बहुत बहुत शुक्या वरना तो इस बार जेल में इतनी मतलब पांच दिन तक मुझे खाना तक नहीं दिया गया इतना टॉर्चर किया गया मेंटली भी और फिजिकली भी कि क्या बताओं आपको अगर कहा जाए खुद को पोशर का सिकार हो गया हूं पैर दिखो गए कभी अभी दिखाता हूं तो ऐसा लगेगा कि मतलब लकड़ी हो गया है पर निकल आया बाहर और जुडिश्री का बहुत शुक्त गजार हूं जुडिश्री ने बहुत अच्छा डिसिजन दिया है वो मेरा ओडर लेया है जुडिश्री ने बहुत अच्छा ओडर दिया है और उन्हें साफ साफ कहा है इडाव्टर कफील ने जो अलिगड में भाशर दिया था वो कोई भड़काव भाशर नहीं थ वो देश की यूनिटी के लिए अख़तना अख़न्डता के लिए एक जुटता के लिए था और उनोंने साफ-साफ कहा है । डॉक्टर कफील ने हेल्थ पे बात की है, इंप्लाइमेंट पे बात की है, एजुकेशन पे बात की है, रोटी, कपड़ा, मकान पे बात की है एनारसी खिलाब बुलाएं पर ये भी कहा है कि जो भी प्रोटेस्ट हो गांधी जी के आहिंसा के सद्भावना के साथ होना चाहिए कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए सबसे भाई मिलकर भाईचारे के साथ मिलकर सबको साथ आना चाहिए फिर भी उसके बाद जिस तरह से मुझे टॉर्चर किया गया मुंबई एर्पोर्ट से पकड़ गया तालीस घंटे तक इंट्रोगेट किया गया कि स्टीएफ की टीम ने ऐसे सवाल पूछे अरे आपने तो कोई पाउडर बना लिया है जिससे करोड़ों इंडियन मर जाएंगे मैंने का भाया मैं डॉक्टर हूं बच्चों का मैं कहां से पाउडर मना लूँगा करोना की बात कर रहा है तो आप चाहिना से पूछे आप सरक आप जपान गए थे मैंने का हां पाकिस्तान क्यों नहीं बोल दिया अरे जपान कैसे इंडिया से बाहर कैसे जा सकता हो जब पासपोर्ट मेरा जुडिशिरी के पास जमा है तो एक तरह से बहुत चौचर किया फिर जेल में रहके जेल में ऐसी जहां रखा जहां पेक सो एजिडी के बाद जो नौ महिने का दर्द था उसको उससे जादा उससे कई गुना हजारों गुना जादा पतली पानी की तरह दाल कच्ची रोटियां वही सुबा शाम खाना है जीना था उमीद थी कि आप लोगों से दोबारा मिल सकूंगा मुखातिब हो सकूंगा आप ल और आप सबकी दुआये काम आई आज आपके साथ हूँ फिर से दुबारा हाँ हाँ आसे बाइं तन्वीव आई स्लाम अलकुम मत्रुआ की नगरी कृष्ण जी की पवित नगरी में रहे के बहुत कुछ सीखा कि किस तरह से भगवान कृष्ण ने कहा है कि कभी भी किसी को धोका नहीं देना अपना दिल साफ रखना यही धर्म होता है और हम लोग रमाइड देखते थे नोबए से दसबए तक हर रोज आता था लागडाउन के टाइम भी तो उसमें भी जो उत्तर रमाइड में महाश्री वालमीकी जी ने श्री रामचन जी को जब एक बात कही थी जब उन्होंने धनुशुडा उठा लिया श्री लवकुष के खिलाफी तो उन्होंने कहा था कि राजा का धर्म राज धर्म होता है राज हट नहीं पर यहां तो राजा मेरा बाल हट पे आ गया बच्चों की जान बचाने की इतनी बड़ी सजा दो गए भाई क्या बच्चों को जान बचाना इतना बड़ा गुना हो गया था सारी लोग फोन कर रहे हैं फोन नहीं कीजे कोई भाई में खुछ दिर बात कर लूँ बहुत दिनों बाद आड़ महीने बाद आपसे राकेश शुदी साथ शुक्रिया वैबा पॉटर ठैंक यू यार ठैंक यू बिश्वान खान साथ शुक्रिया वाल इसलाम आई लव यू टू तो मैं कह रहा था कि महाश्री वाल में की जी ने राश्री राम चंची से कहा कि बाल मत करो इस तरह से परतानार देना 9 महीने उस वक्त जेल लखना फिर बहराईच वाले कांड में भी दो महीने जेल लखना फिर आठ महीने इतना टॉर्चर कराना जेल में बार बार स्रिफ यही कहा जा रहा था कि तुम उन 70 बच्चों की बात नहीं करोगे जो 70 बच्चे आक्षिन की कमी से मर गए हैं उनकी कभी बात नहीं करोगे उनको भूल जाओ कैसे भूल जाओ अपने सामने मरते हुए उनको दिखा है कोरोना के टाइम जब इस भारत में इंडिया में कोरोना ने इंट्री नहीं की थी 27 जनवरी को मैंने वीडियो डाला था करोना पे लेके और उस वक मैंने साफ साफ कहा बताया था क्या करना है क्या नहीं करना है कैसे इस से बचना है और 30 जनवरी को पहला केस इंडिया में आया मैंने मानिनी है पधान मंत्री नरेन मोदी जी को 19 मार्च को ही एक लेटर जेल से सुप्रिटेंडन जी की दारा बिजवाया और उसमें साफ कहा कि हम कम्मिटी ट्रांस्विशन से बस नहीं सकते हैं हमारा भारत देश ऐसा है क्योंकि मैंने पूरा भारत घुमा है कितनी गरीबी है एक घर में चार-चार लोग कैसे रहते हैं ए कैसे दूरी दोगश की दूरी रहो कह देना आसान होता है पर वह इतना आसान नहीं है गरीबों के लिए कितने माइग्रेंट बिचारे चलते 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 गए ट्रेनों में दब गए गरीबी कितनी है आज क्या हालत हो गई है हमारे देश की कोरोना वायरस इस तरह से फैल च छोड़ देंगे चेंदनेंग मोजी किद्धी के दोस्ट ट्रंप सहाब और ये इंडिया फस्ट सेकेंड नंबर पर रह गया है 48 लाख कोरोना वायरस केस हो चुके हैं और 60,000 से ज्यादा मौते हो चुकी है बहुत कुछ करना चाहता था इस कोरोना वायरस के लिए आठ महिने में शायद बहुत कुछ कर सकता था पर करने नहीं दिया गया जेल में जान बूच के मुझे इस तरह से रखा गया कि मतलब समझ लिए कि टॉयलेट करने के लिए आधे दे घंटे के लिए लाइन लगानी पड़ती थी नहाने के लिए आधे घंटे के लिए लाइन लगानी पड़ती थी गर्मी एतनी हो जाती थी कि कपड़ा पहन के पूरा नहा के पूरा बिस्तर बिचा के बिस्तर को भी भिगा देता था तब जाके लेटता था और वो डेड़र सो लोग पांसो चौतिस लोगों की रहने की जंगा है वो लेकिन सोला सो कैदी थे अब बताइए वहां पर कैसे शोशल लिस्टेंसिंग हो जाएगी वो एक खौप था लोगों की सांसेंस लोगों की बद्बुआं लोगों की मतलब पिशाप के महेक अरे एक टॉलेट होता था एक सो पचास लोगों के बीच एक टॉलेट किस तरह से जिन्दगी गुजरी है और एक बात बता दूं स्री मैंने सफर वक्ते आँँ पूरी फैमली को हरास किया है पूरी फैमली को जिस तरह से परतारित किया गया है उसका कोई ब्यान नहीं है गोपाल द बच्ची मेरा बच्चा जो 11 महीने का था जब चल नहीं पाता था तो उसे छोड़ गया था आज चलता है दोड़ता है बोलता है पिछली बार भी जब बी आईडी में 70 बच्चे मरे थे और उस वक्त भी बिना बाद के जूट केस में फसा के जेल भेज दिया गया और जब 9 महीने बाद हाई कोड ने कहा किया अरे डॉक्टर कफील की कोई गलती नहीं थी इंक्वाइरी रिपोर्ट में आ गया अरे डॉक्टर कफील की कोई गलती नहीं थी तो भी जब बाहर आया तो मैंने अपनी बच्ची को चलते हुए देखा उस वक्त भी अपनी बच्ची जब अपना बाप होके मैंने दोनों बच्चे मुझे बाप पापन का मतलम नहीं समझते हैं अब बुजान का मतलम नहीं समझ पाते हैं पिता जी का मतलम नहीं समझ पाते हैं यह दर्द है मेरी माँ 65 साल की बुड़ी होके हाई कोट और सुप्रीम कोट के चक्कल लगाती रही तब जाकि ये जीत हुई है और जुडिश्री ने इतना अच्छा अड़र किया है एक बात और करा दूँ स्थियफ का शुक्र अगजार हूं कि उन्होंने मुंबई से मत्वरा लाते वक्त मेरा इंकाउंटर नहीं कर दिया विकास दूबे की तरह वरना तो शायद वो मुझे मार ही देते लोगों की आवाज को दबाना ही इनका काम है वहराल अड़र आपको पढ़के सुनाना चाहूंगा इतना अच्छा अड़र गुमिन मात्वर साब ने ने किया है सुप्रीम कोर्ट का भी दन्यवाद करूंगा वरना तो हाई कोर्ट मेल डेट पर डेट डेट पर डेट डेट पर डेट हर चौदा निन पर कैसे एक एक दिन कटेगा एक घंटे कटेगा यह सोचता था कैसे वो टाइम आएगा जब वो मैं बहान निकल पाऊंगा कब मेरी जज मेरी कोई बास सुनेगा इसलिए हम लोग सुप्रीम कोर्ट मेरी माада 65 सास के बोड़ी मा सुप्रीम कोर्ट का शुप गजार है किए MBS करने के बाद 2016 में मैंने जॉइन किया था, 2017 में घटना हुई थी, एक साल का जूनियर था, मैं जूनियर मोस डॉक्टर, अब फिर भी उन बच्चों को बचाने के लिए जीजान लगा दी और उसके बावजूद उनको जेल भेज दिया गया, और ये नहीं, इसके अलावा न नहीं, the petitioner and his other family member, including the detourney, were continuously harassed and victimized by the state authorities, including the district administration, Gorakhpur, by several means, मेरे, यानि की, मुझे ही नहीं, पूरी family को, सरकार ने बुरी तरह से तोड़ना चाहिए, मेरे भाई पे गोली मारी गई थी, आपको याद होगा, शायद वहाँ पे जहाँ पे, चीप इस्टर, खुद मौजूर रहते हैं, 500 मिटर दूरी पे, आज तीन साल होने जा रहे है अस बात मेरे, यह अरह बात मेरे, एक भी कोई गिरिफतारी नहीं हिया, कोई चार्ज नहीं हुआ है, बहराल आते हैं, एम यू के जो लोगग कहते हैं कि भाषर मैंने गलत दिया ठांच Senator, हलत लाषर थां कोक्या बहां कोशानिक वहराम से कहता है, कि मैंने धर्मों के बीच दो रिलीजन के बीच एन्मिटी हेट्टेड वाइलेंस फैलानी कोशिश की पूरी स्पीच लिखी है उन्होंने पूरी स्पीच पूरी स्पीच लिखी है एक एक लाइन लिखी है कि जो मैंने बोला है और उसमें उन्होंने कहा है कि मैंने ऐसा कोई बात नहीं की थी जो कि किस मैंने बात की थी देश के अख़णिंदा की, यूनिटी की, सत्भावना की, मैंने बात की थी एजुकेशन की, हेल्थ की, इंप्लाइमेंट की, एकनॉमी की, रोड की, हाउसिंग की, मैंने बात की थी उन सतर बच्चों की जो ब्याडी मर गए हैं, मैंने बात की थी उन आठ ल कुछर का शिकार हैं मैंने बात की थी कि इंडिया कैसे एस और चाईवी का है बनता जा रहा है मैंने बात की थी कि 72 परसंट आफ पॉपुलेशन हमारी अभी भी हेल्थ स्ट्रक्चर वहां पर है ही नहीं आज हालत दिखाई दे रही है ना आज कहे रहा है हम इतना GDP खर्चा कर के पचास हजार बच्चों को देखे मुफ्त में दवाईयां दिया केले नहीं गया बहुत से डॉक्टर बहुत से लोग में सामिल थे बहुत लोगों ने साथ दिया पर हुआ उसको भी दवा दिया गया इस कुरोना टाइम के मैं जब रियली मन काम कर सकता था शायद कोई न डाला बहरा आ गया हूं कोशिश करूँगा और फिर से मुखमंत्री योग यादितनाज जी से निवेदन करूँगा कि मुझे नौकरी पर वापस ले लें तीन साल से सस्पेंट किये हुए हैं कैसे जिन्दगी चल नहीं है कैसे फाइनिशल कंडिशन है आपको बता नहीं सक पर लड़ा कहते हैं ना इस जुन की दौर में जुबा को कहते हैं ना कि इस जुन के दौर में जुबा खोले है कौन अगर हम भी चुप रहेंगे तो बोले है कौन तो बोलना ज़रूरी है किसना किसी को कुर्बानी देनी होगी तो शायद उपर वाले ने मुझे चुना है बहराल बाहर आ गया हूं खोशिश करूँगा कि सबसे पहले बिहार आसाम केरल करनाटकार कमिलनाडू जहां पर बार आई हुई है बार बार से तो एक बहुत नुकसान होता है घर डूप जाते हैं घर तूर जाते हैं लोग भिखर जाते हैं लेकि सबसे नुकसान तब होता है जब बार का पानी चला जाता है पिछली बार हम लोग केरल असाम और बिहार में हम लोगों ने बहुत काम किया था और इस बार भी काम करना चाहूंगा क्यो करो बहुत होता है कि पर दروक काम करना चाहूंगा कि परोणा वारधवार यह वालियर की तरह काम करना चाहूंगा और कोशिश करूंगा अगर योगी-कि किर्पा होगी नौकरी अगर वापस मिल गई तो किसी अस्पिजल से एटायच हो के रिसार्च करूं और कोशिश करूं कि कोई नई दवा इजाद हो पाए जिससे हमारा देश कि और किसी की मौत नहीं बढ़ता जारा हर रोज हजाल लोग मर रहे हैं एक का भी मरना बहुत खतरनाग बात जिसके घर में परिवार में एक मौत होती है वही हो जानता है यहां तो सब 65,000 लोग मर चुके उस पर काम करना चाहूंगा और अगर वैक्सीन के लिए कहेंगे कि मैं गिनी पिक बन जाओं मेरे उपर रिसर्च हो जाए मैं खुद की का लगवा लूँगा अपने आपको वालेंटियर करूंगा मैं यह मेरी नई योजना है अभी कुछ दि यह डिस्टिक जेल मत्रा में आडर पहुंच गया था हाई कोड का लेकिन फिर भी बारा घंटे तक यह लोग यही कोशिश करते रहे कि किसी तरह से कोई और केस में भसा दें जैसे इन्होंने पिछली बार अलिगर में जब मुझे गिरिफ्तार किया था मुंबई से जब मु मुझे इलिगली मुझे डिटेंड करके रखा और फिर नसे लगा दी नसे निशनल सिक्योर्टी एक्ट मैं टर्रीरिस्ट हुचा दाड़ी बढ़ जाती है जेल में बढ़ जाती है आज तक कभी आपने सुना है मैं किसी इंदो मुस्लिम सिंग किसाई या किसी में धर्म बि जिनका खुद का दिमाग गंदा होता है जो भरा होता है गंदगी से वो दिमाग वो लगाती है अब यूपी से अब यूपी से घर नहीं गया हूं गोरकपूर नहीं गया हूं क्योंकि लोग कह रहे हैं कि सरकार अब भी किसी ना किसी किसी के इसमें पसाने की कोशिश कर रही है फिर से कुछ कर दें या इनकाउंटर कर दें मरवा दें हो सकता हो आपके बीच में ना रहा हो हो सकता हो यह हमारी और आपकी आखरी मुलाकात हो यादो जी जी सही कहा रहे हैं मिनास गलियर आप थैंक यू शुक्रिया शुक्रिया मोहनचान जिंगी चोजी समर साब थैंक यू तो मैं कह रहा था कि पुरोना वायरस एक ऐसी डिजीज है जो फैलती ही रहेगी मैंने उस वक्षण 19 मार्च को ही लिख दिया था कि 30-40 लाख लोग उस वक्षण मैंने एस्टिमेट किया था कि ये अफेक्टेड होंगे और अलेडी 30-40 लाख लोग अफेक्टेड हो चुके हैं और अभी ये रुकेगा नहीं अभी ये एक साल चलेगा जब तक वैक्सीन नहीं आएगी अभी यूपी बिहार और मदपदेश जैसे भी इलाकों में जहां बहुत पापुलेशन है वहाँ ये फैलने वाला है और बुरी तरीके से हमें बहुत काम करना पड़ेगा हमें मिल के काम करना पड़ेगा हमें मुझे आप सब की बहुत जरूरत है आप सब का बहुत सहयोग की जरूरत पड़ेगी जी सहसाद साब जी पांडे साब नमस्कार नमस्कार रादे रादे किष्णा की नगरी में हो विल्णावन जरूर जाना चाहूंगा एक बार ठाकूर जी की दर्शन करने के लिए बात यहाँ पे लोग मन की बात करते हैं लेकिन यह नहीं बताते हैं अब आप देख लिए हम लोग तो टीवी पे देख रहे हैं पिछले तीन महीने से सुषान सिंग सिंग राजपूत को ही सुने जा रहे हैं भाई फोन नए करो फोन करने के वाज़ा से बार बार पास हो जा रहा है राजपूत की तीन महिने से लगातार टीप बात किये जा रहे हैं मन की बात कर रहा है कि हमारा जीडीपी कल परसों जीडीपी शायद रिलीज हुआ है और हमारा जीडीपी जो है भाई फोन नहीं करो मैं कह रहा हूँ कोई फोन ना कीजिए प्लीज कुछ बहुत दिनों बाद आप लोगों से मिला हूँ आप लोगों के चेहरे दिखाई दे रहे हैं मुझे समसुन मलिक साब नूर खान रियान खान साब अधिति राजी साब अफ्ताब तो आप सबसे बात करना चाहूंगा फोन ना करें तो मैं कहरा था कि जो में बातें हैं टीवेड जो होती है वो नहीं हो रही है शायद कुछ टीव ए अंडी टीवी है या आपका मिरन ना ओँ है टाइम्स ना ओँ है या फिर इंडिया टुड़े हैं इस सब पर हो रही होग पर जो यहाँ पर बाते हो रही है वो यह नहीं हो रही है किस तरह से माइगरेंट हमारे करोड़ों लोग किस तरह से पैदल चले और चलते चलते मर गए उस धूप में कड़ी धूप में मरत गए ये बात नहीं हो रही है कि unemployment कितना बढ़ गया है लोगों को नोकरिया नहीं है लोगों को खाने को नहीं है 500 रुपया आपके account में डाल दिया गया है अब आपको तीन महीने तक 500 रुपया चलाइए 5 किलो चावल दे दिया गया है आप पूरी आठ लोगों की family है खाते रही है तिन 6-6 महीने तक बात जो है real issue पे होगी ही नहीं education पे होगी ही नहीं employment पे होगी ही नहीं health पे होगी ही नहीं हमारा जो कोई भी आपको hospital देख लिए क्या हालत हो गई है कोई भी सरकारी hospital में जाना नहीं चाहता है आपने ध्यान दिया है कोई भी बड़ा मंत्री कोई भी बड़ा अधिकारी कोई भी बड़ा जो है chief minister हो या कोई भी health मतलब मैं नाम नहीं लूँगा सब लोग विदानता में जाके इलाज करा रहे है विदानता यानि की नर्डा में करोड़ों रूपे का इलाज करा रहे हैं लें कोई भी सरकारी hospital में नहीं जाना चाहता है क्यों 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 कि सरकारी hospital के हालत खराब है वहाँ गरीब जाएगा गरीब मरेगा और गरीब मरता है तो मर जाने तो क्या फरक पड़ता है तो जो लोग ये सुचते हैं कि बार बार जेल में डालके गान लाल कर दो पूरी तरह से पैर पे मारो करते रहो ये एकदम तोड़ दो इसको तो वो शायद नहीं जानते हैं कि एक बात सिखाई गई थी कि डरना नहीं है I won't bend I won't bend मैं जुकूंगा नहीं डरना आता नहीं हमें चाहे जितना भी जरा लो हर बार एक नहीं ताकत से उठे करेंगे चाहे जितना भी जुका लो कि कहते हैं ना कि लोग हमें दुश्मने जहां कहते हैं अरे हम इस मुल्क की मिटी को भी अपनी मा कहते हैं उसको तुम जो है उस पर एनसे लगा देते हो कोट ने कहा है कि जो कुछ है यह अवैध एनसे लगा है सारा अवैध लगा है देखो कि क्या हालत बनाई है बटी सावा बोल ले हो तो देखो क्या हालत बना दी है मैं कुपोशर के लिए वो कर रहा था यह तांगे हैं मेरी यह हाथ है खाना जो है कि लगी का जो मैं खुद को पोशर का बच्चों का इलाज क्या करता था आज खुद को पोशित हो गया घरवालों को किस तरह से परिशान किया गया है वो बता नहीं सकता पर आप लोग जो 138 करोड देशवाशी हैं मेरे उन सब का साथ मैं कभी भूलूंगा नहीं खासकर कुछ लोगों का जो लोग बहुत करीब थे इंद्रा जैसिंग में पुजयल आयूबी इबाद सहाब मनोज सिंग मनोज पांडे मनी सिंग इड़िट मनी सिंग दिलिप कुमार सहाब नद्रल इसलाम साब ऐसे बहुत से लोग हैं बहुत से लोग मेनाख्शी शुक्ला मैं इर्फान गाजी आँ अली करके इर्फान जल्दी बिहार आ रहा हूं जल्दी हम डॉटर कफील खान मिशन इसमाइल फाउंडेशन के तहट कैम लगाएंगा और इस बार एक बड़ी टीम बनाके एक साथ कई जहां पे असम बिहार तमिलनाडू करनाटका केरल आंद्रपरदेश जहां जहां पे मद्परदेश जहां जह बस्चिम बंगाल जहां पे तुफान आया हुआ है अभी भी लोगों को घरों पे तूटे उपड़े हैं हर जहां जाना चाहूंगा पुर्वांचल अपना गुरगपूर अपना उत्तरपरदेश हर जहां जाना चाहूंगा पूरा भरत में टीम बनाके हम इस बार एक सहीव चाहिए मैंग वर्मा साहब आप कुछ लोगों से बाते कर लेता हूं मैंग वर्मा साहब सही कह रहे हैं दाड़ी कल काड़ दूंगा बच्चों का इंतजार कर रहा हूं बच्चे आ जाए एक बार उनसे मिलनूं उसके बाद मेरी गोटी वापस आ जाएगी अमनिस जकंत थुड़े भर जाते हैं पर जो मेंटल नुट तक रहता है दिमाग खराब हो जाता है इन आठ मौहनियों में देखिए किस तरह से जुनियां आ गई किस तरह से काले पड़ गया हूं किस तरह से जो हैं जस साल बुड़ा कर दिया है जुबेर पीके साब बोलना जरूरी है बोलेंगे नहीं तो कहते हैं कि बोलेंगे नहीं तो किसी को तो बोलना पड़ेगा सब तो चुप हैं किसी को तो बोलना पड़ेगा जैदु जैदु आप आपने वहां से बैट के हां इंडिया से बाहर बाहर गल्फ कंट्री में यूएस से यूके से कैनेडा से सुजर्लेंड से बहुत से ख़त मेरे पास आया करते हैं जेल में उन लो को बहुत बहुत 5 जुरिया है सत्या, शिर्खान साब सत्य की जीत होती है, सत्य में हो जैते हमें अपने कांस्टिचूशन में बाबा साहब अमबेट करके कांस्टिचूशन में बिलीव करना है और उसी की वज़ा से मैं बाहर आया हूँ कुछ लोगों ने सरकारी एजेंसियों को जिस तरह से अपने कबजे में करके लोगों को परतारीद करते हैं वो सही नहीं है, अटोक्रेटिक यह हमारा देज़ डेमोक्रेटिक है तो डेमोक्रेटिक कंट्री है, तो डेमोक्रेटिक कंट्री में आपको freedom of speech, एक article 21 में दी गई है, liberty, सुतनता, समझ गए तो बोलना जरूरी पड़ेगा हम नहीं बोलेंगे रूबनी देनी होगी किसी न किसी को पुर्बाइं देनी होगी तुर्त मस शरों कुमार साब यस थैंक्यो शाइना मुजबिया चिछदानशु कुमार हां कुछ दिन एकससाइज करूंगा और हेल्थ बनाओंगा जोकि जिन्दा रहना है आप लोगों के बीच रहना है और काम करते रहना है तो हेल्फ पे भी ध्यान दूंगा डेरिक कुजर थेंक यू या जरूर मैं करूंगा थेंक यू शुबान जमाल सावाम मुहमत कलापटी फ्रम दुबई आलदबेस थेंक यू मैंने कहा ना गल्फ कंट्री से बहुत कार आया बहुत मिला है केरल के लोगों ने बहुत सयोग किया हुआ है पुरा साहुत ने पुरा नौर्ट ने पुरा सेंट्रल ने बिहार के कई भाई अभी बहुत जेल में हैं उनके लिए हमें आवाज उठानी पड़ेगी मैं बच्चों के साथ नहीं हूँ चुकि कल रात में पुलिस की घेराबंदी हो रही थी और कुछ और बाते हो रही थी इसको हम डिसकस नहीं कर सकते हैं तो इस वज़ा से अभी बच्चे मेरे पास पहुंचे नहीं है मैं अभी अपने बच्चों को देख नहीं पाया हूँ आँखें तरस रही हैं गले मिलना चाहता हूँ अपने बच्चों के साथ अपनी मा की गोद में लेट के रोना चाहता हूँ रोना चाहता हूं सीरे से लिए रोना चाहता हूं तब जिस तरह से जिन्दगी कर दिया है अपने ही बच्चों को से दूर कर दिया है एक बार उनसे मिलना चाहता हूं एक बार मा की गोद में लेट के सोना चाहता हूं सुगून की नींद सोना चाहता हूं यार पता है जिल में क्या होता था आर